ओके, सो ACL series की इस वीडियो में चलिए हम बात करते हैं अभी ना extended acl के बारे में। तो वही सिमिलर लैब है जो हमने स्टैंडर्ड ACL के लिए की थी, बट इसमें थोड़ा सा एक हमने ऐड ऑन किया है, एक सर्वर ऐड किया है यहाँ पे, और ये सर्वर काम करेगा आपका अभी FTP server की तरह। तो ये जो सर्वर है मेरा, ये किसका काम करेगा, FTP, और इसको IP मैंने दे रखा है कौन सा, 10.1.0.2, और I guess ये IP यहाँ पे हो गया गलत हमारा, है ना, 10.1.0.1। तो यहाँ पे ये 0.1 की जगह कौन सा है, 0.2 है। तो मेरा पेन अगर मिल जाए मुझे दो, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ थोड़ा सा आपको करेक्शन करनी है और डॉक्यूमेंट में मैं कर दूंगा। चलो उसके बाद अब रिक्वायरमेंट ऑब्जेक्टिव क्या है हमारे पास, कहता है कि जो सेल्स लैन है, मतलब कि अगेन यही 10.300/16, इसको रोकना है FTP use करने से जो R&D server है। तो R&D server कौन सा है हमारा, जो ये वाला सर्वर है ना R&D department में 10.1.0.2, ये इसको FTP से एक्सेस अगर अभी कर पा रहा है तो ये ना कर पाए, ठीक है। तो फिलहाल मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। इस पे से मैंने अपनी पुरानी ACL हटा दी थी, अगर आप देखें तो क्या कमांड थी ACL हटाने की, नो एक्सेस लिस्ट और जो भी नंबर था 10, और इंटरफेस में जाके आप अगर देखेंगे मैंने क्या लगाई थी, IP access group 10 और आउट लगाई थी ना। इस पे मैंने अब क्या कर दिया है, नो। तो इसका मतलब अब do show access list कुछ नहीं है, आपने लिस्ट डिसेबल और डिलीट दोनों कर दी है, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं FTP server access करने की कोशिश करूंगा तो आप अगर इस पे चलेंगे सर्विसेज में, FTP में ऑन है, मैंने एक यूजर बना रखा है यूजर के नाम से, बाय डिफॉल्ट सिस्को भी एक यूजर है, तो आप जिस मर्जी से चाहें एक्सेस कर सकते हैं। चलिए तो यहाँ पे चलते हैं हम, और पहले मैं क्या कर लेता हूँ कि जी पिंग हो पा रहा है कि नहीं हमारा 10.1.0.2, ठीक है, रीचेबल है। तो let's see कि मैं FTP ले पाऊंगा कि नहीं उसका। चलो जी, user name Cisco, password Cisco, and you can see हम इनसाइड the FTP server. चलिए उसके बाद मैंने यहाँ से एग्जिट किया और मैं अब क्या चाहता हूँ, ACL लगाना चाहता हूँ इस सेल्स वाले PC को, इस FTP server को एक्सेस करने से रोकने के लिए। चलिए तो हमने क्या किया है, एक्सेस लिस्ट 100, तो 100 का मतलब क्या हो गया हमारा extended ACL, ठीक है। फिर कहता है कि आप अगर देखेंगे ना FTP जो है वो अंडर TCP काम करती है, इस पोर्ट नंबर पे 21 पे। तो मैंने डिनाई में लिखा TCP, ठीक है। सोर्स कौन है, ये एंटायर नेटवर्क, पूरा सबनेट 10.300.00255.255।
और एक ही सर्वर है यहाँ पे, मान लो एक और कोई सर्वर लगा होता, उसका FTP नहीं रोकना अपना, आपने उसका तो ले पाओगे अगर आप 10.1.0.3 रखोगे तो आप चेक करके देख लेना, उसका एक्सेस कर पाओगे, पर अकेले होस्ट का आपको रोकना है, डेस्टिनेशन अकेला होस्ट है, और TCP के अंडर जो पोर्ट नंबर 21 है मतलब FTP, उसको आप क्या करना चाहते हो, डिनाई। और अब अगर मान लो यहाँ पे और कोई यूजर है, ठीक है, उसके लिए FTP ये सेम वाला इनेबल करना चाहते हो तो उसके लिए परमिट IP any any. और फिर आप इंटरफेस पे जाओगे कौन सा, अब देखो ये extended ACL है। एक्सटेंडेड का मतलब आप closest to the source prefer करते हो, तो this is your source side subnet, तो इस पे जो सबनेट है गिग 2/0, अच्छा ये 0/2 नहीं है, 2/0 होगा, ठीक है। और कमांड के IP access group, फिर नंबर या नेम अगर होता लिस्ट का, और इन पे लगता है ये, ठीक है। तो ये सिंपल सा आपने क्या है कमांड यूज करनी है। तो फिर मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको करता हूँ कॉपी, कंट्रोल C, और राउटर पे आप करोगे पेस्ट, तो लिस्ट आपकी बन चुकी है। Do show access list करोगे तो इस लिस्ट में अभी आपको एंट्री मिल गई एक। चलिए अब लिस्ट को इम्प्लीमेंट करना है, तो मैं जाता हूँ इंटरफेस गिग 2/0 पे, यहाँ पे भी मैं करेक्ट कर दूं ताकि आपके लिए आसान हो, गिग 2/0 है ना। चलिए अब इंटरफेस पे आईपी एक्सेस ग्रुप किस नंबर से बनाई थी हमने, 100, ठीक है, ये वाली लिस्ट है, और इन पे लगेगी है ना, क्योंकि सोर्स की साइड पे लगा रहे हो आप। चलिए उसके बाद अगर आप ट्राई करेंगे अभी ना, इसमें दोबारा से मैं एक बार आपको दिखाऊं do show access list, तो अभी कोई भी आपका मैच नहीं हुआ है। अच्छा परमिट आईपी नहीं डाली शायद हमने, है ना, तो एक्सेस लिस्ट ये भी आपको डालनी चाहिए थी कमांड, कौन सी जो मैंने मिस कर दी, 100 और permit IP any any. तो शो एक्सेस लिस्ट करोगे तो आपको दिख गया कि चलो जी 10 आपका डिनाई के लिए था, 20 आपका परमिट के लिए है। और शो रन अगर आप देखोगे तो अपने 2/0 के अंदर आपने ये अप्लाई कर रखा है। चलिए अच्छी बात है। अब वापस से चलते हैं अपने क्लाइंट टेस्टिंग के लिए और FTP try करो। ओके ओके, गड़बड़ कहाँ कर दी होगी हमने, ये देखो ये 10.1.0.1 लगा दिया, जबकि होना क्या चाहिए था ये 10.1.0.2, ठीक है। तो ये छोटी छोटी सी गलती आपको ध्यान रखनी, मुझे नहीं पता ये ऑन पर्पस था मेरा या गलती से ही हुआ है मेरे से भी, बट एनीवे अच्छी बात है कि थोड़ा सा अपने को पहचान में आ गई गलती क्या है। तो मैं क्या करूँ, लिस्ट को हटाई दूँ अभी, है ना। तो नो एक्सेस लिस्ट 100 हट गई अपनी, do show access list करोगे कुछ नहीं है। तो अभी लिस्ट को आपने हटा दिया, पर इंटरफेस पे तो अभी भी है, है ना, डिसेबल नहीं हुई है वो। तो मैं क्या करता हूँ अब, अगर आपको ध्यान हो ये मैंने रन करी थी कमांड, ये वाली है ना। अब इसमें मैं क्या कर दूं, बस 1 की जगह कर दूं 2, I guess बाकी तो सब कुछ सही है, है ना। तो और इसके बाद फिर एक्सेस लिस्ट 100 में आपका परमिट IP any any. चलिए शो एक्सेस लिस्ट करूंगा, चलो अच्छी बात है। अब वापस से चलते हैं अपने क्लाइंट पे, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ट्राई कर रहा है, ट्राई कर रहा है। मैं इसको एग्जिट करके दोबारा से अगर देखूंगा तो ये आप देख पा रहे हो कनेक्टिंग कनेक्टिंग ट्राइंग है ना, पर ट्राई करता रहेगा, अब ये कनेक्ट हो नहीं पाएगा, ठीक है। So this is how you can see कि we are able to implement our extended ACL। तो जिसके अंदर हमने क्या किया, अच्छा आप एक और चीज़ देखो जरा, क्या आप अपने TFTP को पिंग कर पा रहे हो, FTP server को पिंग 10.1.0.2, देखो पिंग कर पा रहे हो, मतलब आपने टोटल एक्सेस ब्लॉक नहीं करी, सारे प्रोटोकॉल्स ब्लॉक नहीं करी, उसमें से एक सर्विस सिर्फ TCP की एक सर्विस FTP आपने ब्लॉक करी है। So this is the case, the power and the flexibility about what is that your extended ACL। दोबारा से आप चेक करोगे, देखो यहाँ पे आपको मैचेस दिखे हैं डिनाई वाले, जो FTP deny था और पिंग मैंने किया था तो उसके आपको परमिट वाले, तो हर जगह आपको आउटपुट देखने को मिल रही है। सो ओके, I hope ये वाली क्लैरिटी आपको हो गई है अपनी extended ACL कैसे काम करती है उसके लिए। तो ये सब यहाँ पे लिखा है, और ये एक और लैब है, आप इसको देख लेना इम्प्लीमेंट करके, सोल्यूशन इसका लिखा हुआ है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव आपके अलग अलग ऑब्जेक्टिव हैं। उसके बाद आपकी प्रैक्टिस लैब्स हैं जी, एक प्रैक्टिस लैब ये है, एक ये है आपकी लैब 3 है, और लैब 3 के अंदर मल्टीपल सिनेरियोज है। ये लैब 3 के बाद अच्छा कुछ बीच में है ना सोल्व की हुई मिलेंगी आपको, और कुछ फिर बीच में प्रैक्टिस की मिलेंगी, तो ये आप देख लेना यहाँ पे। जैसे ये लैब 4 है, ये प्रैक्टिस की लैब 4 है, ये फिर लैब 4 अगेन अगली आगे अपनी ये कौन सी है जो मेरी एक्सप्लेन की हुई है यहाँ पे सोल्यूशन के साथ, ठीक है। तो इसी की तरह की फिर आगे प्रैक्टिस लैब मिलेंगी, जो मैंने करके दिखाई होंगी उसी के तरह की फिर आपको प्रैक्टिस वाली मिलेंगी। देखो प्रैक्टिस लैब 5 के ऑब्जेक्टिव्स है, 6 है, तो अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स के साथ I guess कि इसमें सारे ही सिनेरियोज ऑलमोस्ट क्लियर कर रखे होंगे आपके, ठीक है। 7, ठीक है। फिर ये आपका एक्सप्लेनेशन वाली लैब 5 है, 2 ऑब्जेक्टिव थे जिसके अंदर। फिर ये आपकी लैब 6 है, अगेन सॉल्व है, और फिर लैब 8 है प्रैक्टिस के लिए, ओके। Then उसके बाद प्रैक्टिस लैब 9 है, 10 है। तो आप देख सकते हो कि काफ़ी सारी प्रैक्टिस लैब्स मैंने यहाँ पे इंक्लूड करी है। तो जी I hope ये क्लियर होगा आपको, और अगली वीडियो में हम बात कर लेंगे कि आपको अगर टेलनेट का एक्सेस रिस्ट्रिक्ट करना है तो उसके लिए आप ACL कैसे बनाओ। और अगली वीडियो क्या इसमें आप अगर देखोगे ना तो इसमें कुछ ऐसा है नहीं जो आपको अब समझ में ना आए, तो I guess इसी वीडियो में इंक्लूड कर देते हैं हम, है ना।
तो आप देख लो, और अगर कोई लगे कि दिक्कत वाली बात है, अभी तक अगर ACL के फंडे क्लियर हो गए हो ना, तो फिर आपको कोई दिक्कत इसमें होनी नहीं चाहिए। अच्छा, लेकिन ये मेरी इंटरफेस, ठीक है यार, एक लैब रख लेता हूँ मैं, क्योंकि इस पे ना इंटरफेस पे नहीं लगती, आप VTY के इंटरफेसेस पे लगाते हो, वर्चुअल टर्मिनल वाला। ठीक है, हम क्या करते हैं, अगली एक वीडियो रख लेते हैं, एक दो सिनेरियो उसका रहेगा, एक मैं लैब करके दिखा दूंगा आपको, और सेम यही पैटर्न रखेंगे कि 2-3 लैब आपको प्रैक्टिस के लिए दे दूंगा मैं। Okay, so I hope again this video has been informative for you guys. तो मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, where will be talking about the rest of the ACL parts. तो आपका टेलनेट एक्सेस ब्लॉकिंग है, और I guess फिर कुछ और छोटे मोटे कॉन्सेप्ट्स बचेंगे ACL के, उसके बाद we will be done with the ACL part. So thank you so much for watching this video. और अगर लगे कि ये नोट्स वगैरह आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं, आपका टाइम बच सकता है, और आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप नोट्स बनाए और ये सब, तो you can buy these notes, study guides and workbook, and you can support the channel also, है ना। So that is highly appreciated by us guys. चलिए तो मिलता हूँ अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मस्त रहिए। Bye bye.